इस्राइल को पड़ा जटका लगा है नेतन याहू का गुरूर टूट गया है क्योंकि इस्राइल जिसे हमास और हिजबल्ला के खिलाप सबसे बड़ी दिवार कहता है उसको नसरल्ला के लड़ाकों ने जटके में खत्म कर दी हिजबल्ला का दावा है कि उसने इस्राइल के आईरन डूम को एक जटके में फोड़ दिया है नसरल्ला के लड़ाकों ने इस्राइल के आईरन डूम के दो सिस्टम तबाख कर दिये हिजबल्ला का कहना है कि उसने उत्तरे इस्राइल के कबरी में उसकी बंबारी ने बड़ी तबाही मचाई यहीं पर आईरन डूम सिस्टम तैनाथ था यह बात पश्च्चमी मीडिया भी बता रहा है और इसकी चर्चा अमेरिका में भी हो रही है लेकिन इसराइल ने इस पर पूरी तरह से चुप़ी साध रखी है हमास के रॉकट को रोकने वाला आईरन डूम इस वक्त संकट में हर हमले का मूत और जवाब देने की धमकी देने वाले नेतन याहु ने आईरन डूम पर हुए हमले पर अब तक कुछ नहीं बोला है हाला कि ये तो तैह है कि इस हमले ने इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये है क्योंकि यही वो सुरक्चा कवच है जिसके बलबूते इसराइल अपने लोगों की हिफाज़त करता है उसकी सीमा में आने वाले रॉकेट और मिजाइल को इसराइल अपने इसी मिजाइल डिफेंस सिस्टम से मार गिराता है साथ अक्तूबर को भी जब हमास ने करीब पांच हजार रॉकेट से हमला किया तो आईरन डूम ने बड़ी तादाद में रॉकेट मार गिरायत हजबुला जानता है के रॉकेट इसराइल पर बेअसर साबित होते हैं इसलिए अब उसने एंटी टैंक मिजाइलों का साहारा लिया है वो तोप से भी गुलाबारी कर रहा है हजबुला लगातार इसराइल के लिए सरदर्द बना हुआ है पहले भी इसने एंटी टैंक मिजाइल सिस्टम से इसराइल के मरकावा टैंक को निशाना बनाए और अब उसके निशाने पर आयरन डूम सिस्टम आ गया है इससे पहले जब जब फिलिस्तिनी संगठन हमास में रॉकेट से हमला किया है आयरन डूम का सक्सेस रेट 95 प्रतिशत से उपर रहा है यानि हर 100 रॉकेट हमलों के बाद जब आयरन डूम की मिजाइल फायर की गए तो उसने 90 से ज़ादा रॉकेट को आस्मान में ही रोक दिया इसी वज़ा से इस एर डिफेंस सिस्टम को लेकर दुनिया में मांग बढ़ने लगी ये जेलिंस्की की डिमांड लिस्ट में भी आ गया आयरन डूम 4 किलोमेटर से लेकर 70 किलोमेटर दूर से हो रहे हमलों को रोक सकता है ये मिजाइल को भी रोक सकता है ये रोकेट के हमले भी रोक सकता है और तोप के गोलों को भी रोक सकता है इसराइल की ये हालत देख कर कह सकते हैं कि इन हमलों को रोकने के लिए आयरन डूम फेल साबित हुआ है और इस्तमाल करने पर बहुत महंगा भी साबित होता है क्योंकि एक लाख रूपय की केमत वाले रॉकेट या तॉप के गुले को रोखने के लिए इससे दो मिजाईल फायर की जाती है जिनकी कीमत रेंच के हिसाब से 70 लाख से 1 करोड रूपय हो सकती है यानि एक रोकेट जिसकी कीमत एक लाख रूपय भी नहीं उसको रोकने के लिए इस हत्यार की इतनी बड़ी कीमत हैरान करती है अब खुद आइरन डूम पर हमले ने बता दिया है कि नेतन याहू का कोई डिफेंस सिस्टम पुखता नहीं है दुनिया के सबसे बेहतरीन एर डिफेंस सिस्टम माने जाने वाले आइरन डूम पर अटाक के खबर में इसराइल को 440 वोल्ट का करंट लगा दिया है ये नेतन याहू के लिए भी बहुत बड़ा जटका है लेकिन सवाल है कि अब नेतन याहू इन हमलों का जवाब कैसे देंगे इस बुल्ला के धमाके के बाद दो लोग बहुत ज़्यादा टेंशन में है गाजा और इसराइल की बीच चल रहे युद्ध ने पूरे पश्चिम एशिया को तीसरे विश्री युद्ध के एपिसेंटर में तबदील कर दिया है और इसकी वज़ा से दो ताकतें सबसे ज्यादा फेक्र में डूबी हुई है पहले हैं इसराइल की ब्रधान मंत्री बिन्यमिन नेतन याहू और दूसरे हैं अमेरिका के राश्ट्रपती जो बाइडन दोनों की टेंशन का मीटर लगातार रेड लाइन को पार करता जा रहा है इस तस्वीर को लेकर खौफ बहुत ज्यादा है हमास से धाई महीने से जारी जंग और हिजबल्ला के बढ़ते हमलों के बीच अमेरिका के रक्षा मंतरी लॉइड ऑस्टेन इसराइल पहुंच गए यहां उन्होंने एक बार फिर दोहराया कि इस जंग में अमेरिका इसराइल के साथ है हाला कि उन्होंने इस पर कुछ भी नहीं कहा कि अगर हिजबल्ला के तरफ से हमले तेज हुए तब भी वो इसराइल का साथ देंगे और भी जागी एक तरफ हमास गाजा पत्ते में इस्राइली सेना को कड़ी टककर दे रहा है। दूसरी तरफ लिबनान बॉर्डर पर हिजबुला लगातार फायरिंग कर रहा है। ऐसे में सवाल है कि इसराइल के लिए अगला खत्रा कौन सा आने वाला है। ये बात नेतन याहू अच्छी तरह से जानते हैं कि इस जंग में अमेरिका से भले ही उसको मदद मिल जा लेकिन युद तो उसे खुद लड़ना होगा। पर उसके ही सेनिकों को तैनात होना होगा। इसलिए हिजबुल्ला की तरफ से हमले तेज होने के बाद नेतन याहू ने अपना वार्ट ट्राइंगल तयार कर लिया है। नेतन याहू के वार्ट ट्राइंगल में सबसे बड़ा कोना गाजा में हमास का पूरी तरहा खात्मा है। नेतन याहू के वार्ट ट्राइंगल में दूसरा बड़ा कोना लिबनान में हिजबुल्ला का अंत है। जबकि नेतन याहू के वार ट्राइंगल का तीसरा सबसे खतरना कोना है सीरिया जहां पर इसराइल की एर फोर्स ने हमले तेज कर दिये हैं ये तीनों जगा या देश इसराइल के बॉर्डर से लगे हुए हैं और इसराइल इन्हें अपने खिलाप सबसे बड़ा खतरा मानता है यही वज़ा है कि इसराइल साल के बारा महीने महीने के तीस दिन और दिन के चौबीस घंटे युद्ध के मोड में रहता है उसकी सैनाएं हमेशा एक्टिव रहती हैं दुश्मनों को लेकर हमेशा चौकनना रहती हैं अपने आस्मान को सुरक्षित रखने के लिए अभी इसराइल के पास चार लेयर में डिफेंस सिस्टम है पहला है आईरन डोम जो रॉकेट और विमानों को 70 किलोमेटर के दायरे में रोक सकता है मिड सेग्मेंट में दूसरा है डिविड स्लिंग सिस्टम जो 200 किलोमेटर की रेंज तक मिजाईल या विमान का दुश्मन बन जाता है एरो टू एर डिफेंस सिस्टम इसकी रेंज भी 200 किलोमेटर तक है लेकिन ये डिविड स्लिंग के मुकाबले में ज्यादा उंचाए पर जाकर आस्मानी टागेट को मार गिरा सकता है और चौथा है एरो ट्री जो ठाई किलोमेटर से भी आगे के टागेट को खत्म करता है और अब यही एर डिफेंस सिस्टम इसराइल का बिलिस्टिक मिजाईल को मार गिराने वाली गैरेंटी बन चुका है अपने चार लेर डिफेंस के चलते ही नेतन याहू का जोज हमेशा हाई होता है वो अपने दुश्मनों को जवाबी अंजाम भुगतने की धमकी देते हैं गाजा में भी यही हुआ 7 अक्टुबर को अटैक के बाद से गाजा पर इसराइल का हमला जारी है युद कान कब होगा ये फिलहाल कोई नहीं जानता लेकिन जैसे जैसे युद लंबा खिचता जाएगा मौत के आंकड़े भी पढ़ते जाएंगी बर्बादी भी पढ़ती जाएगी फिलिस्तीन के स्वास्त मंत्राले की माने तो युद में अब तक 2400 फिलिस्तीनियों की मौत हो चुकी है दूसरी तरफ इसराइल के 139 सेनिकों की जान चली गई है बर्बादी और तबाही के ये आंकड़े तब है जब इसराइल फिलहाल एक मोर्चे पर जंग लड़ रहा है अगर हिजबुल्ला से भी आरपार की लड़ाई हुई और इसराइल को दो मोर्चों पर लड़ाई लड़नी पड़ी तो ये तैह है के बर्बादी और तबाही गाजा में हो रहे युद्ध से कहीं ज्यादा होगी झाल